किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है Amazing Kisan के YouTube चैनल में। किसान साथियों, इससे पहले मैंने एक वीडियो दिखाई थी, उसका नंबर था 406। वो वीडियो थी मिट्टी की जांच की रिपोर्ट के बारे में कि आप अपनी मिट्टी की जांच की रिपोर्ट जब करवाते हैं और रिपोर्ट आपके पास आती है तो उससे आप क्या अर्थ निकालें। आज उससे एक कदम आगे बढ़ते हैं और मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आए। किसान साथियों, आप सबको पता है कि मैं आजकल पंजाब में रहता हूँ। वहां पर आजकल हम एक प्रोजेक्ट कर रहे हैं फॉरेस्ट्री का। फॉरेस्ट्री के बीच में जो जमीन होती है, पहले दो वर्षों में हम क्या अंतर्वर्तीय फसल ले सकते हैं, मैंने उस पर कार्य शुरू किया। जब मुझे पता चला कि इसमें मुझे प्याज उगानी है तो उसके लिए मैं पहुंचा PAU के kvk सेंटर में, जो कि samrala में है। वहां पर मैंने वैज्ञानिक से बात की कि मुझे प्याज में क्या सावधानी रखनी चाहिए, किस प्रकार की जमीन इसके लिए अच्छी है, कितना खाद देना चाहिए और किस प्रकार मुझे अपनी फसल को बचाना होगा, और अपना टारगेट भी बताया कि मेरा टारगेट इतनी प्याज उगाने का है तो कितने एकड़ में इतनी होनी चाहिए। बातों बातों में मुझे पता चला और मैंने जिज्ञासुवश पूछा कि मेरी जमीन अगर मान लीजिए उसकी रिपोर्ट बहुत अच्छी नहीं है या मेरी जमीन उसकी रिपोर्ट अच्छी है, तो क्या मुझे वही खाद की मात्रा देनी होगी जो आपने बताई है? उन्होंने कहा नहीं त्यागी जी, खाद की मात्रा जो हमने बताई है वो सामान्य मात्रा है और ये इस बात पर निर्भर करता है कि आपकी जमीन की रिपोर्ट कैसी आई है, यानी आपकी जमीन में कौन से तत्व कितने हैं, उस पर निर्भर करेगा कि इस खाद की मात्रा को हम बढ़ाएंगे या घटाएंगे। वो किस प्रकार करेंगे, आज मैं उदाहरण के साथ आपको ये बताऊंगा। एक बार फिर मैं धन्यवाद करना चाहूंगा पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी ludhiana के kvk सेंटर का, जो samrala में है, और वैज्ञानिकों ने मुझे वहां पर बहुत सहयोग किया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। किसान साथियों, आपको समझाने के लिए मेरे पास दो रिपोर्ट थी, एक मेरी पुरानी रिपोर्ट थी और एक नई वाली थी। मैंने दोनों बताया है। पहली रिपोर्ट में मैंने लिखा है सैंपल वन। सैंपल वन में आप देखेंगे कि जब हम अपनी खाद की मात्रा को देखते हैं तो उसमें हमें चार चीजों की बहुत आवश्यकता होती है, चार चीजों पर निर्भर करती है। पहला है organic carbon, दूसरा है हमारी ज़मीन में Nitrogen की उपलब्धता, तीसरा है हमारी ज़मीन में फास्फोरस की उपलब्धता और चौथा है हमारी ज़मीन में potassium की उपलब्धता, जो हमें पोटास से मिलता है। Nitrogen हमें urea से मिलती है, फास्फोरस हमें डीएपी से मिलता है, सिंगल सुपर phosphate से मिलता है, और जो ये potassium है ये हमें साधारणतः MoP यानी मुर्रे ऑफ पोटास से मिलता है। ये है सैंपल वन, जिसमें मात्रा मैंने बताई है organic carbon 0.28% है, Nitrogen 4 किलोग्राम पर एकड़ है। ये जो मात्रा है ये पर एकड़ में ली गई है, और फास्फोरस जो है 6 किलोग्राम है, और जो potassium है वो 28 किलोग्राम। जो इसके स्टैंडर्ड हैं उसके हिसाब से मेरी organic carbon यानी इस रिपोर्ट, अर्थात जिस मिट्टी की ये रिपोर्ट है उसमें organic carbon की मात्रा बहुत कम है, यानी लो है, एल जो मैंने इंडिकेट किया है लो है से किया है। और जो Nitrogen की मात्रा है वो 4 किलोग्राम प्रति एकड़ है, वो भी लो है, और फास्फोरस 6 किलोग्राम प्रति एकड़ है, ये मीडियम है, ना हम इसे कम कह सकते ना इसे हम अधिक कह सकते। और जो potassium की मात्रा है वो 28 किलोग्राम है, वो भी लो है। जो दूसरी रिपोर्ट है उसमें organic carbon की मात्रा 0.65% है। देखिए यहाँ 0.28% यहाँ 0.6, ये बिल्कुल सही आंकड़े हैं जो मेरी अपनी रिपोर्ट के हैं। और Nitrogen 180 किलोग्राम प्रति एकड़ है और फास्फोरस 65 किलोग्राम प्रति एकड़ है और potassium 245 है, जो कि हाई है। आप यहां पर देखेंगे जो फास्फोरस है उसे हम चार भागों में बांटते हैं, low, medium, high, very high. वो किस प्रकार करते हैं अब मैं आपको ये समझाऊं। किसान साथियों, यहां पर हमको एक उदाहरण लेना उचित होगा। हम उगा रहे हैं प्याज, जिसे कहते हैं हम ओनियन, अर्थात हम प्याज की खेती कर रहे हैं। जब हम प्याज की खेती कर रहे हैं तो हम ये मानकर चलते हैं हमारे पास दो किसान हैं, एक जिसकी रिपोर्ट ये है और दूसरी जिसकी रिपोर्ट ये है। जब हम इस वीडियो के अंत में आएंगे, जब आप किसी भी फसल की खेती करेंगे तो आपको पता है कि मुझे खाद की मात्रा कितनी देनी है, urea कितना देना है, डीएपी कितना देना है, SSP कितना देना है या मुर्रा पोटास कितना देना है। उस मात्रा को, जो भी मात्रा होगी, आपकी रिपोर्ट एक तरफ रखिए, उस मात्रा को दूसरी तरफ रखिए और फिर यहां निर्णय निकालिए कि आपको जो मात्रा है खाद की वो कम करनी पड़ेगी या बढ़ानी पड़ेगी। ये मैं आपको वीडियो के अंत तक बिल्कुल क्लियर कर दूंगा। किसान साथियों, आपको एक बात का ध्यान रखना है, बहुत किसान हैं जो मेरी वीडियो को बहुत सराहते हैं और कुछ किसान हैं जो वीडियो को पूरा नहीं देखते और मुझसे सवाल करते हैं, जबकि मुझे पता होता है कि उस सवाल का उत्तर मैं दे चुका। आपके सवाल करते ही मुझे पता चल जाता है कि उत्तर दे चुका, या तो मैं उसे छोड़ देता हूं या अपना रिमार्क्स जो है ना एक लव कर कर छोड़ देता हूं उसमें। इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिए। और एक और निवेदन है कि जो मैंने 406 नंबर वीडियो बताई थी उसको भी पूरा देखिए। आप इसे शेयर करें किसी के साथ न करें, आप इसको लाइक करें या न करें, इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। मेरा उद्देश्य है कि मैं आपको वैज्ञानिक तथ्य बताऊं, क्योंकि मेरी पृष्ठभूमि एक वैज्ञानिक की है। चलिए हम प्याज पर बात करते हैं। किसान साथियों, जो प्याज है उसमें हमें प्रति एकड़ जो भी urea की जरूरत पड़ेगी वो कितना होगा। हमें इसमें सिंगल सुपर phosphate या जो phosphate लेते हैं वो हम सिंगल सुपर phosphate के रूप में लेंगे, और जो हम potassium लेंगे वो हम MoP यानी मुर्रे और पोटास के रूप में लेंगे। जो PAU रिकमेंड करती है वो प्याज के लिए प्रति एकड़ में urea 40 kilogram, single super phosphate 125 kilogram और MoP मुर्रा और पोटास 25 किलोग्राम की संस्तुति करती है। अब यहां पर देखिए कि इसे देखकर आपको क्या लगता है कि क्या खाद की मात्रा जिस किसान के खेत की रिपोर्ट ये है वो भी इसी को डालेगा, या जिस किसान के खेत की रिपोर्ट ये है वो भी इसी को डालेगा? नहीं, दोनों अलग-अलग डालेंगे। और क्या अंतर होगा ये आप बड़े ध्यान से सुनिए। किसान साथियों, जो इनकी मात्रा है उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है OC. अब हम सबसे पहले Nitrogen निकालते हैं। Nitrogen किससे मिलती है हमें? urea से। उन्होंने बताया कि Nitrogen निकालने के लिए आपको इसे दो भाग, तीन भागों में बांटना होगा। अगर organic carbon आपका 0.4 से कम है, 0.4 है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, 0.4 से कम है और 0.4 से लेकर और 0.6 तक है, या वो 0.6 से अधिक है, तो ये देखना है कि आपकी मात्रा इसमें जो organic carbon है वो आपकी जमीन का कितना, इन तीनों में से कहां पर फिट बैठता है। हमारा कितना है 0.28, तो हमारा कहां पर आया इस रिपोर्ट में, यहां पर। अब इसमें जो हमारी मात्रा है वो 0.28 है, यानी कम है, तो हमें urea की मात्रा 20% बढ़ानी होगी।
यानी जिस किसान की खेत की रिपोर्ट ये है, उसे इसमें 48 केजी urea का डालना होगा। और जिस किसान की 0.4 से लेकर 0.6 तक है, ये देखिए यहाँ पर 0.6 से ऊपर है, उसके लिए ये वैल्यू रिकमेंडेड होगी, यानी कि जितनी हमने रिकमेंड की है ये Nitrogen के लिए जो रिकम अगर आपकी 0.4 से 0.6 तक है तो वैल्यू रिकमेंडेड रहेगी, यानी ये वाली रहेगी। हम Nitrogen की बात कर रहे हैं, सिंगल सुपर phosphate इसकी बात नहीं कर रहे, हम केवल Nitrogen की बात कर रहे हैं। तो रिकमेंडेड का मतलब है कि उसे 40 किलो ही डालनी पड़ेगी। और अगर उसकी मात्रा 0.6 से 0.6 से अधिक है उसकी कार्बन, जो कि सैंपल टू में है इस किसान की, तो उसे Nitrogen 20 परसेंट कम करनी होगी, यानी कि 20 परसेंट कम करनी होगी, यानी कि उसे 32 किलो डालनी होगी। किसान साथियों, अगर आप अपनी मिट्टी की जांच कराते हैं फसल बोने से पहले और किसी भी वैज्ञानिक से मिलते हैं अपने आसपास के kvk सेंटर से, तो वो उसकी मात्रा बताएगा और आपकी रिपोर्ट को देखकर ये बताएगा कि आपको कितनी खाद डालनी है। यहाँ पर यह विषय नहीं है कि urea कितनी बार डालना है, दो बार डालना है, तीन बार, वो एक अलग विषय है। लेकिन रिपोर्ट से आप अपने खाद की मात्रा को किस प्रकार कंट्रोल करेंगे, यहाँ पर ये आएगा। क्लियर हो गया। सैंपल वन जिसका है उसे 40 की बजाय 48 किलोग्राम करनी होगी, और जो सैंपल टू है जिसका भी ये organic carbon 0.65 है, यानी 6 से ऊपर है, उसे इसमें 20 परसेंट कम करना होगा। ये हुई आपकी Nitrogen की मात्रा। आइए अब हम चलते हैं फास्फोरस पर। चलिए हम बात करते हैं फास्फोरस की। किसान साथियों, फास्फोरस को चार कैटेगरी में बत-, बताया गया है। एक है लो, एक है मीडियम, एक है हाई और चौथा है वेरी हाई। अब हम बात करेंगे फास्फोरस की। अगर हमारा, फिर यहां पर वही बात आती है कि अगर ये 0.4 से कम है या 0.4 से लेकर 0.6 तक है, या वो 0.6 से अधिक है। जो organic carbon है, वो कितना है? इसमें भी तीन ही केस बनेंगे, जो यहाँ पर बने थे, इसमें बने थे। अब आप देखिए इसको कैसे करते हैं, यहाँ पर चार भाग है, यहाँ पर कोई ऐसे भाग नहीं है, यहाँ पर डायरेक्ट बता दी गई, अगर लो है तो 20 परसेंट बढ़ा दो और हाई है तो 20 परसेंट कम कर दो, अन्यथा समान रहेगी। अगर ये मात्रा लो है तो आपको रिकमेंडेड मात्रा डालनी होगी, यानी SSP 125 किलोग्राम ही डालना होगा। अगर मीडियम है तो भी आपको रिकमेंडेड मात्रा डालनी होगी, और अगर हाई है तो भी आपको रिकमेंडेड मात्रा डालनी होगी, अगर वेरी हाई है तब भी आपको रिकमेंडेड मात्रा डालनी होगी। तो आपकी अगर organic carbon 0.4 से कम है, जो कि हमारे पहले किसान की है 0.28, तो हमें जितनी भी रिकमेंडेड मात्रा है उतनी ही डालनी होगी, यानी कि 125 केजी। किसान साथी, अगर हमारी वो 0.4 या 0.6 तक है, 0.4 से लेकर 0.6 तक है, और आपकी जो मात्रा है वो लो है, लो का मतलब क्या भैया, 5 किलोग्राम से कम, तो आपको रिकमेंडेड मात्रा ही डालनी होगी। और अगर वो आपकी मीडियम है, यानी जो 5 से 9 तक है, 5 किलोग्राम से 9 किलोग्राम तक है, तो यहां पे कितनी है, ये 6 किलोग्राम है, यानी मीडियम है, तो हमें इसको आधा कर देना होगा। रिकमेंडेड मात्रा को आप आधा कर देंगे। अगर ये हाई है, हाई का मतलब होता है 9 से 20 तक, अगर आपकी मात्रा 9 से 20 तक है तो इसको हम एक चौथाई कर दें अगर ये हाई है। ठीक है, ये देखिए इसमें ये 20 से भी ज्यादा है, तो ये भी केस नहीं है और ये भी केस नहीं है, तो इसमें एक बटा चार कर देंगे, यानी तीन बटा चार कम कर देंगे। और अगर वेरी हाई है तो इसमें बिल्कुल भी नहीं डालेंगे, फिर हम इसमें 125 किलोग्राम नहीं डालेंगे। अगर ये कम है तो रिकमेंडेड है, मीडियम है तो आधी है, और हाई है तो एक बटा चार है, यानी कि जितनी 125 का एक बटा चार कर दीजिए तो लगभग 30 किलोग्राम डालनी होगी, और अगर वेरी हाई है तो नहीं कर दीजिए। देखिए यहां पर ये वेरी हाई है, क्योंकि वेरी हाई का मतलब होता है 20 किलोग्राम से ज्यादा, 20 किलोग्राम पर एकड़ से ज्यादा आपकी अगर फास्फोरस आ रही है तो आप नहीं डालेंगे, तो हमारी इसमें ये संस्तुति हो जाएगी। हमें ये नहीं डाल दिया। कितनी बचत हुई, 125 किलोग्राम, अर्थात आपके ढाई बैग। अगर आपका ये 600 रुपए का भी आता है तो कुल आपका जो है ना 1500 रुपए का फायदा है, ये भैया फायदा।
अगर पॉइंट सिक्स से ज्यादा है organic carbon, ओके, तो आपको क्या करना है, ये अगर आपकी फास्फोरस लो है तो रिकमेंडेड डालना है, ये पॉइंट सिक्स फाइव से ज्यादा है और ये फास्फोरस हमारा कितना है, लो नहीं है, तो हमें क्या करना होगा, ये है हमारा वेरी हाई, तो इसमें ये नो आ जाएगा और इसमें हाई वाले में भी नो आ जाएगा और इसमें हमारा आर रहेगा, रिकमेंडेड रहेगा। तो किसान साथियों, जो किसान जिसका सैंपल टू है उसकी पॉइंट सिक्स फाइव है और यहां पर देखिए जो फास्फोरस की मात्रा है वो वेरी हाई है, वेरी हाई है, उसे कोई एप्लीकेशन नहीं करना है, यानी कि इस किसान को ये लागू होगा इसमें और इसको बिल्कुल भी आपको ये फास्फोरस नहीं डालना है, कोई SSP नहीं डालना है। अब बात करते हैं, तीसरा आता है potassium. किसान साथियों, इसमें दो ही केस आते हैं, ग्रेटर देन 55 केजी और लेस देन 55 केजी। इसमें organic carbon का कोई रोल नहीं है। अगर आपको potassium की मात्रा देखनी है यानी MoP डालना है तो इसमें organic carbon का कोई भी रोल नहीं है। तो जो 55 केजी से कम है, अगर ये मात्रा 55 केजी से कम है, इस केस में आता है तो रिकमेंडेड मात्रा डालनी है, यानी जो बताई है 25 किलोग्राम डालना। अगर ये 55 केजी से ज्यादा है तो आपको कोई भी fertilizer नहीं डालना है। तो किसान साथियों, इस किसान को जिसका सैंपल टू है उसे न तो potassium डालना है, MoP डालना है और न ही SSP डालना है, उसे सिर्फ ये urea डालना है और urea की मात्रा भी उसको ये कम करनी है। तो उसको 8 किलो urea कम करना है, SSP नहीं डालना है, MoP नहीं डालना है, उसकी जमीन बहुत अच्छी है। किसान साथियों, मैंने पहले बताया था, जो मेरी बायो fertilizer की आई थी, कि जब आपकी जमीन में ये मात्रा पड़ी हुई होती है तो ये लगभग अघुलनशील अवस्था में होती है। किसान साथियों, अगर आपकी जमीन में potassium की मात्रा ज्यादा है या अधिक है, अधिक ज्यादा है और पोटास की भी ज्यादा है, तो आप SSP के लिए अपने खेत में पीएसबी potassium <clears throat> सोलेबलाइजिंग बैक्टीरिया डालिए, आधा लीटर पर एकड़, और दो सिंचाई में उसको दीजिए। और दूसरे में MoP के लिए जो potassium मोबिलाइजिंग बैक्टीरिया आता है, केएमबी आता है, उसको डालिए और आपको आश्चर्यजनक परिणाम मिलेंगे।
किसान साथियों, एक बार फिर मैं उस PAU के वैज्ञानिक का धन्यवाद करना चाहता हूं जिसने मुझे ये बात बताई, और जो मेरा खेत है उसकी मैंने सैंपल भेज दिया है, जो रिपोर्ट आएगी उसके आधार पर ही मैं इसमें ये खाद की मात्रा कम या ज़्यादा करूंगा। हाँ, एक काम मैं करता हूं और मेरे धान बहुत अच्छे हैं, जब रिजल्ट आएंगे मैं आपको दिखाऊंगा। जो धान की खेती मेरे साथ है उसमें मैंने दिखाया था कि मैं रूड़ी का खाद, जो कंपोस्ट खाद होता है, उसे अवश्य डालता हूं और उसको उपचारित करता हूं Trichoderma, Pseudomonas, Bacillus subtilis, Beauveria bassiana और मेटारिजियम, ये पांच तत्वों से मैं उसको उपचारित करता हूं और फिर उसमें मिलाता हूं माइकोराइजा और डालकर उसको खेत को पानी दे देता हूं मिट्टी में मिलाकर। जब तक मेरा लगाने लायक होता है तब तक बैक्टीरिया बहुत अधिक मात्रा में मल्टीप्लाई हो जाते हैं और वो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देते हैं। और इसमें उसी टाइम मैं एनपीके कंसोर्शिया भी मिलाता हूं, जिससे कि जो भी अघुलनशील मेरी Nitrogen, फास्फोरस, potassium होगी वो पौधों को मिलेगी। और धान में मैं इस चीज़ में सफल रहा कि जितने भी किसानों ने खाद दिया था मैंने उससे कम दिया था। अगर आप अच्छी खेती करना चाहते हैं, मैं यहाँ पर ऑर्गेनिक प्राकृतिक की बात नहीं कर रहा हूँ, अच्छी खेती से अर्थ है व्यवहारिक खेती, यानी कि आप अपनी जमीन को समझिए। अगर उसका organic carbon इतना कम है तो वो एक साल में पूरा नहीं होगा, आपको बहुत मेहनत करनी होगी। अगर आप साल में एक बार ढैंचा, जिसे पंजाब में जंतर कहते हैं, अपनी खेती में वो बोते हैं, या कम से कम एक एकड़ में दो ट्रॉली, जिसमें कि एक ट्रॉली का मतलब है करीब तीन टन खाद होता है, अच्छा सड़ा हुआ खाद जो खुद बनाते हैं, जिस पर न धूप लगी हुई हो न बारिश लगी हुई हो, वो खाद डालते हैं, उसमें बैक्टीरिया डालते हैं, तो प्रति वर्ष जब आप अपनी रिपोर्ट कराएंगे आप आश्चर्यजनक परिणाम मिलेंगे। किसान साथियों, अपनी खेती को कुछ हिस्सों में डिवाइड करिए, उसे खेत बनाइए, कई खेत, हर खेत का एक नंबर दीजिए, उस नंबर से एक फाइल बनाइए और प्रति वर्ष मिट्टी की जांच कराइए। और जब मिट्टी की जांच की रिपोर्ट आती है तो आपको कितनी खाद डालनी है उसे कम या ज़्यादा इस प्रकार करिए तो आपकी बचत होगी और बचत भी एक आमदनी होती। किसान साथियों, ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में अवश्य बताएं और उस वैज्ञानिक का धन्यवाद करना ना भूलें जिसने मुझे ये सब जानकारी दी है। इसी के साथ मैं विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे।